नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं श्रेया। संजय गांधी अस्पताल से लगातार आत्महत्या की खबरें उजागर हो रही हैं। वार्ड में भर्ती हुए मरीज किसी न किसी कारण से अस्पताल परिसर में ही आत्महत्या जैसे खतरनाक कदम उठा लेते हैं और इन प्रकरणों को देखते हुए अब अस्पताल प्रबंधन ने सख्ती दिखाई है। अस्पताल प्रबंधन द्वारा वार्ड में जालियां व सीढ़ी पर जालियों के गेट लगाने का कार्य किया गया है। प्रबंधन के इस कार्य से बेवजह दूसरे वार्डों में पहुंचने वाले मरीजों के परिजनों में कमी आएगी। अस्पताल प्रबंधन का प्रयोग पुराना ही है, लेकिन इसमें नया स्वरूप इसको दिया गया है। कोविड वार्ड में बेवजह जाने वाले मरीजों की भी व्यवस्था की गई है। बताया गया कि कोविड के दौरान ही ऐसी व्यवस्था की गई थी, लेकिन अब इसमें इजाफा किया गया है। मरीज के परिजन उन्हीं वार्ड में जा सकेंगे जहां पर उनका मरीज भर्ती है। इसके अलावा किसी और वार्ड में प्रवेश नहीं कर सकेंगे। इसके साथ ही सिक्योरिटी गार्ड बेवजह इधर उधर घूमने वालों से भी जानकारी जुटाएंगे और बेवजह घूमने वालों पर पाबंदी रहेगी। अगर कोई ऐसा करता है तो उन्हें बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा। खासतौर पर इससे आत्महत्या करने वालों पर भी नजर रखी जा सकेगी। ज़्यादा भीड़ न होने के कारण किसी भी संदिग्ध परिस्थिति में लोगों पर कोई भी अगर संदिग्ध व्यक्ति दिखता है तो उस पर कार्रवाई की जा सकेगी। इसके अलावा जो बीच में आत्महत्या के मामले अस्पताल में बढ़े हैं, उसे अस्पताल प्रबंधन ने सख्ती बरती है। बता दें कि पिछले दिनों संजय गांधी अस्पताल में कई लोगों द्वारा आत्महत्या कर ली गई, जिससे अस्पताल प्रबंधन पर भी सवाल खड़े होते हैं। अब इन्हीं प्रकरणों को रोकने के लिए अस्पताल प्रबंधन सख्त हुआ है। जाली लगाकर और सिक्योरिटी गार्ड यहाँ पर सतर्क रहेंगे। गांधी संजय गांधी अस्पताल में और भी व्यवस्थाओं पर ध्यान देना बेहद जरूरी है, जिससे मरीजों व उनके परिजनों को किसी भी तरह की परेशानी ना हो। साथ ही यह जिम्मेदारी परिजनों की भी है कि बेवजह अस्पताल में घूमने से लोगों को परेशानी हो सकती है, जिसका ध्यान देना बेहद जरूरी है। फिलहाल अस्पताल प्रबंधन कोविड और आत्महत्या के प्रकरणों को देखते हुए सख्त हो गया है।